धनु राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर अगर मेरा कहा एक भी शब्द झूठा निकला तो मैं अपनी दाढ़ी मुंह दोनों कटवा दूंगा। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। और जो भी मेरा भविष्यवाणी गलत साबित कर देगा उसे पूरे 50 लाख का इनाम घोषित करता हूं। बस हमारा इतना सर शर्त है कि आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। और जो बात हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले, जो महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को हम देने वाले हैं, इस काम लगाकर कहीं एकांत में जाकर सुन लीजिएगा दोस्तों। और जो भी बात हम आपको बताएंगे उसे अपने जीवन में उपयोग करना है। यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो हम फुल गारंटी के साथ रहते हैं कि कल से आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। अपने सपने में नहीं सोचा था ऐसी बड़ी घटना कल से आप सभी के जीवन में होने वाली है दोस्त। लेकिन आप सभी को अपने जीवन में अपना हाथ पांव चलना होगा। ऐसा नहीं है कि भगवान आपको बैठे बैठे सब कुछ दे देंगे। दोस्तों, जो बैठे बैठे भगवान से सब कुछ मांगते हैं, भगवान उन्हें वही सब देते हैं जो मेहनत करने वाले छोड़ देते हैं। इसीलिए दोस्तों, हर समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। और जितना महत्वपूर्ण और भाग्यशाली समय है, इसका लाभ उठाने के लिए आपको कुछ कार्य करने होंगे। दोस्तों, भगवान आपको मौका दे रहा है। यदि आप मुंह के का लाभ नहीं उठाएंगे तो जीवन भर पछताते रह जाएंगे। इसीलिए दोस्तों, आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है और कौन सी खुशखबरी आप सभी को मिलने वाले हैं, सभी के बारे में इस वीडियो में विस्तार से बताएंगे। बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा दोस्तों। और हाँ, आप सभी के लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं, अच्छी जानकारियां लेकर आते हैं। और दोस्तों, इसके लिए हमें 8 से 10 घंटा रोज आपकी कुंडली का विश्लेषण करना पड़ता है, तब जाकर एक अच्छा जानकारियां हम आप सभी के समक्ष लेकर आते हैं। और इसके बदले में हम आपसे कुछ भी नहीं चाहते हैं, बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाए। बस इतना हमारा आप सभी से दोनों हाथ जोड़कर विनती है। तो जरूर ही हमारी भावनाओं को समझिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों दोस्तों आप सभी को बता दें, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यानी कि कल से आप सभी का किस्मत बदलने वाला है। आपको अपने आंखों पर यकीन नहीं होगा दोस्तों, ऐसी बड़ी खुशखबरी आप सभी की किस्मत में आने वाली है। सुबह होते ही आप सभी का जीवन खुशियों से भर जाएगा।
जी हां दोस्तों, जिंदगी फूलों की तरह अब खिलने वाली है। भगवान ने अपनी नजर आपकी तरफ कर दिया है। अब आपका फैसला होकर रहेगा। अब गांव और मोहल्ले में आपका नाम के चर्चे होने वाले हैं। और दोस्तों, सभी लोग आपकी सम्मान करने वाले, जो लोग आपको कुछ भी नहीं समझते थे, जो लोग आपको मुसीबत में देखकर अपना मुंह घूम लेते थे, वही लोग यह समय आपके सामने आने वाले हैं। दोस्तों, समय अब आपकी मुट्ठी में आने वाला है और सफलता आपकी कदम चूमेगी। दोस्तों, अब भगवान यही चाहते हैं कि आपने जितना मेहनत किया है उनका पूरा पूरा फल आप सभी को मिल जाए। दोस्तों, हर कोई इंसान मेहनत करता है, फल पाने की उम्मीद जरूर रखता है और भगवान उन्हें उनकी उम्मीद के अनुसार फल भी देते हैं। और समय अब आपका आ चुका है, अब आपकी बारी आ चुकी है दोस्तों। अब आप अपने जीवन में खुशियों को प्राप्त करने वाले, अब आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में ऐसी खुशियां आने वाली है कि सभी लोग आपकी तरक्की को देखकर यही कहेंगे कि वहां क्या किस्मत है, इसकी तो लॉटरी लग गई जी। हाँ दोस्तों, अब आपकी किस्मत कोहराम मचाने वाली है। हम ये बातें आपको ऐसे ही नहीं कह रहे हैं दोस्तों, हमने आपकी कुंडली का गहरी तरीके से छानबीन किया है और कल से आप सभी के जीवन में जो घटना होने वाली है उन्हें के बारे में हम आपको विस्तार से बताने वाले ग्रह गोचर के आधार पर आधारित यह वीडियो है। इसी अंत तक देखना आप सभी का दायित्व होगा दोस्तों। भगवान मौका सबको देते हैं, जो मौका ठुकरा देता है भगवान उनके जीवन से नाराज हो जाते हैं। इसीलिए आप आज की इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। यह वीडियो नहीं, भगवान का दिया हुआ एक तोहफा है, वरदान है। आपका जीवन काल से ऐसा बदलेगा जो आपने कभी सपने में नहीं सोचा था। दोस्तों, हम यह सब बड़ी बड़ी बातें ऐसे ही नहीं कर रहे, यह आपकी मेहनत का फल है। आपने बहुत ज्यादा संघर्ष किया है, अपने अपने जीवन में बहुत दुख दर्द को झेला है दोस्तों। दूसरा व्यक्ति यदि आपकी जगह पर रहता तो वह सब बर्दाश्त नहीं कर पाता, लेकिन आप बर्दाश्त बहुत किए हैं। सहनशीलता आपके अंदर कूट कूट कर भरा है दोस्तों। आपकी राशि के सभी लोग बहुत ही गुणगान हैं। आप कभी भी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचे हैं और सभी लोग आपको ही बुरा सोचते हैं। कोई लोग आपकी भावनाओं की कदर नहीं करते हैं दोस्तों। लेकिन अब समय आ गया है जब सभी लोग आपकी तारीफ करने वाले आपके लिए बधाई के माला अपने हाथ पर लेकर आपके घर आएंगे जी। हाँ दोस्तों, आपको अगले 24 घंटे के अंदर जो खुशखबरी मिलने वाली है, यकीन मानिए बधाई देने वालों का मेला आपके द्वार पर लगने वाला है। आप कहेंगे धन्य हो प्रभु, आपने हमारा लाज रख लिया, आपने हमारा किस्मत बदल दिया, हम इसका शुक्रिया आपको जीवन भर भी करेंगे तो काम होगा।
आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ यह तीन बड़ी घटना होकर रहेगा। इस घटना को होने से कोई नहीं रोक सकता है। यह घटना हर हाल में होकर रहेगा। तो प्यारे दोस्तों, यह घटना आपके लिए कितना शुभ रहेगा और कितना अशुभ रहेगा, इसके बारे में विस्तार से जानकारी आपको देने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखना। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपका कुंडली में कार्य सिद्ध योग बन चुका है। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से धन लक्ष्मी योग बन चुका है। भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से अमृत सिद्ध योग बन चुका है और भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से आपका कुंडली में धन प्राप्ति योग बन चुका है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ यह तीन बड़ी शुभ घटना होकर रहेगा। इस घटना को होने से दुश्मन का बाप भी नहीं रोक सकता है। प्यारे दोस्तों, यह घटना जिस व्यक्ति के जीवन में होता है उसकी किस्मत पूरी तरह से बदल जाता है। उसका किस्मत कमल की तरह खिल उठता है और ऐसा ही अब आपके साथ साथ होने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा। अब आपको वह बड़ी सफलताएं मिलने वाला है जिसके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर इतनी बड़ी सफलताएं आपको मिलने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखना। प्यारे दोस्तों, महामूर्ख होगा जो आज इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक नहीं देखेगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में जो जानकारी हम आपको बताने वाले हैं उसके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं किए होंगे। इतनी बड़ी जानकारी आपको देने जा रहे हैं जिसे जानकर आप अपने जीवन को एक नया दिशा देने में कामयाब रहेंगे। तो चलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरुआत करेंगे। लेकिन सबसे पहले भगवान शनिदेव महाराज का जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे श्रद्धा भाव से ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। चलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आज के महत्वपूर्ण राशिफल के बारे में। प्यारे दोस्तों, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। व्यापार में आपको बड़ी बड़ी सफलताएं मिलेगी। अगर आपका व्यापार विदेश में चलता है तो आपको बता दें कि अगले 24 घंटे के अंदर आपको जो लाभ होगा उसे देखकर आप खुशी से नाचने लगोगे। जी हां प्यारे दोस्तों, इतना ज्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। जो लोग बिजनेस की शुरुआत करने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए यह समय बिल्कुल भी ठीक नहीं रहेगा। अगर आप बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो अभी कुछ दिन रुक जाइए, उसके बाद जो है आप बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप अभी बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो आपको बिजनेस में काफी ज्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ ही प्यारे दोस्तों, अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत दिनों से बीमार पड़ा हुआ है, आप उनका दवाई करा के थक चुके हैं लेकिन ठीक नहीं हो रहा है, तो आपको बता दें अगले 24 घंटे के अंदर आपके घर एक साधु महात्मा दस्तक देने वाले हैं और वह साधु महात्मा कोई और नहीं बल्कि देवों का देव महादेव जी होंगे, जो कि आपकी सभी समस्याओं का समाधान करने आ रहे हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, महादेव जी आपकी सभी समस्याओं का समाधान करेंगे। उसके बाद आपके जीवन से सभी समस्याएं खत्म हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, यह पर्चा खुद बागेश्वर धाम ने लिखा है। इस पर्चे में जो लिखा गया है वह 100% सटीक है। अगर परिचय में लिखा गया एक भी शब्द गलत निकला तो मैं आपकी गुलामी करूंगा। जी हां प्यारे दोस्तों, इस परिचय में साफ साफ लिखा गया है कि आपके जीवन में इतना ज्यादा परेशानी क्यों है, किस वजह से आपको सफलता नहीं मिल रहा है, इसका वजह क्या है, जबकि आप मेहनत करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ते हैं, आप दिन रात मेहनत करते हैं, उसके बावजूद भी आपको सफलता नहीं मिल पा रहा है। और आप देखते होंगे कि आपके आसपास के कुछ लोग ऐसे होंगे जो काफी कम मेहनत करते होंगे, उसके बावजूद भी वह इंसान आपसे काफी आगे निकल चुका है। तो इसका मुख्य कारण क्या है? जो वह इंसान दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की कर रहे हैं और आप दिन रात मेहनत करके भी आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आज की इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा, आपका किस्मत सोने चांदी की तरह चमकने लगेगा। लेकिन आपको इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना होगा। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि समय से पहले और भाग्य से ज्यादा किसी को नहीं मिला है। जिनका जो किस्मत में है उनको वह मिलकर ही रहेगा। अगर किसी के जीवन में दुख लिखा हुआ है तो उनको दुखों का सामना करना पड़ेगा, और अगर किसी के जीवन में सुख लिखा हुआ है तो उनको सुख की प्राप्ति होगा। उसे कभी भी किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगा। उस इंसान को कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ज्यादा लाभ की प्राप्ति होगा। और जिस व्यक्ति के नसीब में दुख लिखा हुआ है वह इंसान कितना भी कोशिश कर ले, परंतु उनको सुख की प्राप्ति नहीं होगा, उनको दुखों का सामना करना ही होगा। और ऐसा ही कुछ आपके लिए इस पचय में लिखा है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें पिछले 3 सालों से आपको ज्यादा दुख तकलीफ हो रहा है, लेकिन प्यारे दोस्तों अब आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों वह आपका किस्मत में लिखा था, आपका भाग्य में लिखा था कि आपको कम से कम 3 सालों तक परेशानियों का सामना करना होगा। इसीलिए पिछले 3 सालों से आपको इतना ज्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था, परंतु अब आपको कोई भी कष्ट नहीं होगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों अब आपका भाग्य बदल चुका है। आपके ऊपर माता लक्ष्मी की आशीर्वाद पड़ चुका है, जिसके वजह से अब आपके जीवन में से वह सारी समस्याएं खत्म हो जाएगा जो पिछले तीन सालों से आपके जीवन में देखने को मिल रहा है। अब आपको माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से धन प्राप्ति का योग बनेगा। अब आप कम मेहनत करके भी ज्यादा लाभ की प्राप्ति कर पाएंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपकी राशि के जातकों के लिए इतना अच्छा समय आ चुका है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपको चारों तरफ से लाभ की प्राप्ति होने वाला है। आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगा। प्यारे दोस्तों, इस व्यक्ति से रिश्ता तोड़ दो, वरना जिंदगी भर रोते रहोगे। जिंदगी में कभी भी आप नहीं हो पाओगे कामयाब, पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए प्यारे दोस्तों, जितना जल्दी हो सके इस व्यक्ति से दूर हो जाइए। प्यारे दोस्तों, अगर जिंदगी में कुछ करना है, सफलता को हासिल करना है, तो इस व्यक्ति से आपको दूर होना होगा, तभी आप सफलता हासिल कर पाएंगे। जब तक आप इस व्यक्ति के साथ रहेंगे आपको सफलता नहीं मिलेगा, आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, इस बात का फुल गारंटी है। इसलिए प्यारे दोस्तों, जितना जल्दी हो सके इस व्यक्ति से, से दूर हो जाओ। प्यारे दोस्तों, इस व्यक्ति का नाम क्या है जिसके वजह से आप सफल नहीं हो पा रहे हैं और इस व्यक्ति से आपका क्या रिश्ता है, सब कुछ आपको विस्तार से बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखना। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देख लेंगे तो आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा। इसलिए प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं, भगा भगा कर देखते हैं, तो आपको इस वीडियो का बिल्कुल भी लाभ नहीं मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगले पांच मिनट के अंदर आपको जो जानकारी हम इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं, आज तक किसी ने नहीं बताई होगी। इतना महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, आपकी तसल्ली के लिए बता दें कि आप अपने जीवन में काफी ज्यादा समस्याओं का सामना कर रहे हैं, काफी ज्यादा आप अपने जीवन में पर न है। आपके जीवन में एक के बाद एक कई परेशानी आते जाते रहते हैं, जिसके वजह से आपको अभी तक सफलता की प्राप्ति नहीं हो पाया है। आपको एक परेशानी से छुटकारा मिलता है, तब तक दूसरा परेशानी दरवाजे पर आकर खड़ा हो जाता है। लेकिन प्यारे दोस्तों, अब आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपका किस्मत पूरी तरह से बदल जाएगा। आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, क्योंकि प्यारे दोस्तों, भगवान बजरंग बली का आशीर्वाद आपके ऊपर पड़ चुका है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता है।
बस आपको इस व्यक्ति से दूर हो जाना है जिसका नाम पी अक्षर से शुरू होता है। इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। प्यारे दोस्तों, इस औरत ने सारी हदें पार कर दी, अब चुप नहीं बैठूंगा। इस औरत के बारे में एक एक बात विस्तार से आपको बताने वाले हैं। इस औरत ने आपका जिंदगी बर्बाद कर रख दिया है और अब यह औरत आपको जान से मारना चाहती है। लेकिन प्यारे दोस्तों, आपको घबराने बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तार से जानकारी देने वाले हैं कि इस औरत का नाम क्या है, इस औरत से बच के आपको कैसे रहना है ताकि आपका कोई बाल भी बांका ना कर सके। इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखना। प्यारे दोस्तों, आज का वीडियो आपका कुंडली के आधार पर आधारित है, जो कि प्यारे दोस्तों 100% सटीक है और ऐसा वीडियो आपको पूरा यूट्यूब वन नहीं दो नहीं बल्कि कई परेशानियां हैं जो आपको पिछले कुछ सालों से परेशान कर रही हैं। जैसे कि आप अगर कोई नया कार्य करना चाहते हैं तो वह काम आपका पूरा नहीं हो पाता है। आप जितना मेहनत करते हैं उस हिसाब से आपको फल की प्राप्ति नहीं हो पाता है। आप मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन आपके पास पैसों की समस्या हमेशा लगा रहता है। ऐसा नहीं है कि आप पैसा कमा नहीं पाते हैं, आप अपने हिसाब से पैसों की ठीक ठाक कमाई कर लेते हैं, परंतु आपके पास पैसा टिकता नहीं है और भी कई प्रकार की समस्याएं आपका जीवन में देखने को मिल रहा है, जिसके वजह से आपको हमेशा दूसरों के सामने हाथ फैलाना पड़ता है। तो इन सब का समाधान क्या है, कब तक इन सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा और इसके लिए आपको कौन सा उपाय करना होगा, सब कुछ विस्तार से आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपको 5 बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर जो परिवर्तन होने वाला है, इससे आपका कुंडली का पूरा गणित बदल जाएगा। जी हां, 24 प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें, आप पिछले कुछ सालों से, कुछ महीनों से अपने जीवन में बहुत ज्यादा दुखी हैं, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप जितना मेहनत करते हैं उस हिसाब से आपको सफलता प्राप्त नहीं हो पा रहा है। ऊपर से आपके घर में तरह तरह की परेशानी देखने को मिल रहा है। एक परेशानी से छुटकारा मिलता है, तब तक दूसरा परेशानी दरवाजे पर आकर खड़ा हो जाते हैं और इसी वजह से आप अपने जीवन से काफी ज्यादा परेशान हो चुके हैं। तो प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें, अब आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपको 5 बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है, जिससे आपका किस्मत में एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा। साथ ही प्यारे दोस्तों, इस वीडियो हम लोग एक ऐसा उपाय के बारे में बात करेंगे जिससे आप अपना किस्मत सूरज की तरह चमका सकते हैं। लेकिन उससे पहले देवों का देव महादेव जी का जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ जय मां पार्वती जरूर लिखें। बाबा भोलेनाथ की कृपा से आपका सभी बिगड़े काम बन जाएंगे, तो आप जरूर लिखें। आइए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं अंतरिक्ष में एक ऐसा ग्रह का निर्माण हो रहा है जिससे आपको अगले 24 घंटे के अंदर यह पांच बड़ी खुशखबरी मिलकर रहेगा। अब यह पांच बड़ी खुशखबरी व्यापार में मिल सकता है, नौकरी में मिल सकता है, प्रेम संबंध में मिल सकता है, विदेश में रह रहे परिजनों से मिल सकता है, ससुराल पक्ष की तरफ से मिल सकता है। इन सभी क्षेत्रों में पांच बड़ी खुशखबरी आपको मिलकर रहेगा, इस बात का 100% गारंटी है। प्यारे दोस्तों, अब आपका इंतजार की घड़ी खत्म हो हो चुका है। अब आपका किस्मत बदलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, अचानक से अब आपका जिंदगी में चार चांद लग जाएगा। और इसी के साथ एक बात आपको बता दें कि आज का वीडियो देखने के बाद आपकी आंखों से आंसू ना निकल जाएं तो कहना। जी हां प्यारे दोस्तों, वह कहते हैं ना कि कभी-कभी सच्चाई कल्पना से भी ज्यादा अजीब होती है, और आपके साथ में ऐसा हो चुका है। यूं कहें तो आपके साथ तरह-तरह की घटनाएं हो चुकी हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, इस वयो को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आप कुछ ऐसी गलतियां कर बैठे हैं जिनका सजा आपको अब तक भुगतना पड़ रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, जाने अनजाने में आपसे कुछ ऐसी पाप हो गई है जिनका सजा आपको भुगतना पड़ रहा है और आपको पता भी नहीं चल रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, इसमें डराने वाली बात यह है कि अभी तक आपको एहसास भी नहीं है कि आप किन गलतियों को लगातार करते आ रहे हैं। हो सकता है आज भी आप उन गलतियों को करने जा रहे हैं जिसके वजह से हर एक शुभ घड़ी, हर एक शुभ मौका आपके पास आकर वापस लौट जाता है और आपको उसका लाभ की प्राप्ति नहीं होता है। और आप मन ही मन सोचते रहते हैं कि मैंने कौन सी गलती कर दी जिसका सजा मुझे अभी तक मिल रहा है, क्यों मेरा किस्मत नहीं बदल रहा है, क्यों मुझे पूरे जीवन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, मुझे क्यों सफलता नहीं मिल रहा है, क्यों मेरे घर में लक्ष्मी नहीं टिकता है। तो प्यारे दोस्तों, अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार वह कौन सी पांच चीजें हैं जिन्हें किसी को देने से साफ-साफ मना किया गया है। जी हां प्यारे दोस्तों, जहां किसी को मदद करना एक अच्छा कर्म माना गया है, वहीं कुछ चीजों को देने से मान अभी क्या गया है। अगर आप इन चीजों को किसी दूसरे व्यक्ति को उधार देते हैं तो आपका जीवन पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है, पूरी तरह से आपका जीवन बिखर जाता है। तो प्यारे दोस्तों, वह कौन सी चीजें हैं जो आपको किसी को नहीं देना चाहिए, आगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हम आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आप भगवान भोलेनाथ का सच्चे भक्त तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जय बाबा भोलेनाथ जरूर लिखें। आइए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं वह कौन सी चीजें हैं जो आपको भूलकर भी किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। नंबर एक, रसोई घर का हल्दी। जी हां प्यारे दोस्तों, रसोई घर का हल्दी किसी को भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि प्यारे दोस्तों इसमें देवी मां लक्ष्मी का वास होता है और ऐसे में अगर आप किसी को अपने रसोई घर का हल्दी दे देते हैं तो आप उस हल्दी के रूप में अपने घर के लक्ष्मी को दे देते, जिससे आपके घर में पैसों की तंगी होने लगता है, आपके घर में लक्ष्मी नहीं टिकता है। इसलिए प्यारे दोस्तों, भूल कर भी किसी को अपने रसोई घर का हल्दी ना दें। नंबर दो, रसोई घर का नमक। नंबर तीन, सिंदूर। नंबर चार, झाड़ू। नंबर पांच, घड़ी। जी हां प्यारे दोस्तों, इनमें से कोई भी चीज आपको किसी को नहीं देना चाहिए। अगर इन सब में से कोई भी चीज आप दूसरों को देते हैं तो आपके घर में दरिद्रता का वास होता है और आपके घर का सुख समृद्धि नष्ट हो जाता है। प्यारे दोस्तों, बहुत बहुत बधाई हो, आपका नाम पूरे 25 करोड़ का लॉटरी लगा है और दुश्मन के घर अगले 24 घंटे के अंदर पुलिस दस्तक देने वाली है। दुश्मन को जेल की रोटियां खानी पड़ेगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगले 24 घंटे के अंदर आपको पूरा 25 करोड़ मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि धन की देवी मां लक्ष्मी ने आदेश दिया है। साथ ही प्यारे दोस्तों, आपको और पांच बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है, जिसे सुनकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, कल युग में पहली बार इतना बड़ा और भयंकर खुशखबरी आपको मिलने वाला है। ऐसा खुशखबरी आज तक किसी को नहीं मिला है और शायद कभी मिलेगा भी नहीं। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं जो आपको इतनी बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखना, वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना, नहीं तो जिंदगी भर रोते रहोगे। तो प्यारे दोस्तों, आखिर अगले 24 घंटे के अंदर आपको पूरे 25 करोड़ किस तरह से मिलने वाला है और कौन-कौन सी पांच बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगा, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से बताएंगे। साथ ही प्यारे दोस्तों, हम लोग यह भी बात करेंगे कि अगले 24 घंटे के अंदर दुश्मन के घर पर पुलिस दस्तक क्यों देने वाली है, आपका दुश्मन ने ऐसा कौन सा गलती किया है जो उनको जेल की रोटियां खानी पड़ेगी। इन सभी के बारे में 100% सटीक और महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आपको रोजाना राशिफल देखने को मिलेगा। तो चलिए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं। देखिए प्यारे दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा, जब हमारा राशि परिवर्तन करता है तब हमारे जीवन में तरह तरह का बदलाव देखने को मिलता है, जिसमें कुछ लोग बहुत तरक्की करते हैं, बड़ी बड़ी सफलताएं हासिल करते हैं, जो भी काम करते हैं उसमें सफलता हासिल होता है। एक शब्द में कहें तो रंग से राजा बन जाते हैं। वहीं कुछ लोग राजा से भिखारी बन जाते हैं। वह जो भी काम करते हैं उसमें उसे सफलता नहीं मिलता है, जिसके वजह से दिन प्रतिदिन गरीब होते चले जाते हैं। और एक दिन ऐसा भी आता है जब उनको घर का खर्चा चलाना भी बहुत ज्यादा मुश्किल लगता है। घर का खर्च नहीं चला पाते हैं, घर परिवार रोड पर आ जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, अब बात आता है कि आपका तो राशि परिवर्तन हो चुका है, तो अब आपके जीवन में किस प्रकार का बदलाव होने वाला है, आपको इस परिवर्तन से कौन-कौन सा लाभ होगा, कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खुशखबरी मिलेगा। संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक देखिए। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि भगवान कुबेर महाराज जी का आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप पिछले समय अवधि में कुछ ऐसा कार्य किए थे जिससे भगवान कुबेर महाराज जी आपसे बहुत ज्यादा प्रसन्न हुए थे, परंतु उस समय भगवान कुबेर महाराज जी की ओर से आपको कोई भी लाभ की प्राप्ति नहीं हुआ था। उसी का परिणाम अब आपको मिलने वाला। इसलिए भगवान कुबेर महाराज जी का आशीर्वाद आपके ऊपर बन चुका है और अब भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से आपको पूरे 25 करोड़ की संपत्ति हाथ लगेगा, जिससे आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा और आप राजा की तरह अपना जीवन व्यतीत करेंगे। इतनी बड़ी सफलताएं आपको मिलने वाला है। अब आपको धन से जुड़ा कोई भी समस्या नहीं होगा। इतना ज्यादा अब आपको भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से लाभ मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज शाम पांच बजकर चार मिनट पर भगवान शनिदेव महाराज दुश्मन का नामो निशान मिटा देंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, अब दुश्मन को भगवान शनिदेव महाराज से कोई नहीं बचा सकता है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, दुश्मन का अंतिम घड़ी आ चुका है। दुश्मन को अब पापों का सजा मिलकर रहेगा। और इसी के साथ प्यारे दोस्तों, आज शाम 545 के बाद आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपको बहुत बड़ी कामयाबी मिलने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में शश योग, धन लक्ष्मी योग और दो राज्य योग बन चुका। इसलिए प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपका किस्मत बदलने वाला है। यूं कहें तो अचानक से आपका किस्मत में चार चांद लग जाएगा। जी हां, आपको बता दें, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आज शाम पांच बजकर पैंतालीस मिनट का जो समय है, वे समय आपके लिए कलयुग का सबसे अच्छा समय साबित होगा। यूं कहें तो यह समय आपके लिए वरदान साबित होगा और आपकी चिंताएं खत्म होने वाली हैं। जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटाने वाले हैं और आपको बड़ी खुशखबरी और एक बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है। जिन खुशखबरी हों को सुनकर आप खुशी से पागल हो जाओगे, खुशी से झूठ उठोगे। जी हां प्यारे दोस्तों, अनेकों प्रकार की लाभ, धन लाभ होगा, बड़ी बड़ी सफलताएं मिलेगी। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि यह खुशखबरी यहां आपका कैरियर से सम संबंधित है, नौकरी से संबंधित है, आपका बिजनेस व्यापार से संबंधित है, घर परिवार से संबंधित है, आपका स्वास्थ्य संबंधित है, धन प्राप्ति से संबंधित है। यूं कहें तो यह खुशखबरी या तमाम क्षेत्रों से संबंधित है। तो प्यारे दोस्तों, कौन कौन सी खुशखबरी है इस वीडियो के माध्यम से आपके संपूर्ण सटीक जानकारी बताने वाले हैं। इसलिए प्यारे दोस्तों, अपने फायदे के लिए पूरा वीडियो देखें। आज केवल नसीब वाला ही इस वीडियो को देख पाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें यह वीडियो इतना महत्वपूर्ण है कि जो इस वीडियो को पूरा देख लेगा उसके जीवन से दुखों का नामो निशान मिट जाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। साथ ही साथ प्यारे दोस्तों, कुछ महत्वपूर्ण सावधानियां भी आपको बताने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करें और भगवान शनिदेव महाराज का जो भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी लोग सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव महाराज जरूर लिखें। शनिदेव महाराज का आशीर्वाद आपके और आपके पूरे परिवार के ऊपर सदैव बना रहेगा और भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपका सभी बिगड़े काम बन जाएंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव महाराज जरूर लिखें। आइए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं भगवान शनिदेव महाराज की कृपा से यह आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होने वाला है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपका कुंडली में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। और आपको बता दें, यह जो परिवर्तन होगा आपके लिए बहुत ही लाभ दिलाने वाला रहेगा। जी हां प्यारे दोस्तों, यह जो परिवर्तन है आपके पक्ष में रहने वाला है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपका सभी महत्वपूर्ण मनोकामनाएं पूर्ण होने वाला है। प्यारे दोस्तों, सोने का पहाड़ बन चुका है। जी हां प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से सोने का पहाड़ बन चुका है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, अगले 10 दिनों के अंदर कुछ ना कुछ आपके जीवन में बड़ा बदलाव होगा।
जी हां प्यारे दोस्तों, शनिदेव ने दे दिया है एक बहुत बड़ा शुभ संकेत। इसलिए प्यारे दोस्तों, मैं आपको 101 पर गारंटी के साथ बोल रहा हूं, अब आपको शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, बहुत बड़ी बड़ी कामयाबी मिलेगी। जी हां प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव की कृपा से आपका किस्मत में चार चांद लग जाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, ऐसी खुशखबरी लेकर आया हूं। अब भगवान शनिदेव महाराज आपका किस्मत बदल कर रख देंगे, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आपका कुंडली में धन योग, शिव योग, राज्य योग और शश योग बन चुका है। इसलिए प्यारे दोस्तों, अब आपको वह कामयाबी हाथ लगेगा जिसके बारे में आप कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, भगवान शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से अगले 10 दिनों के अंदर इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी। जी हां प्यारे दोस्तों, अगले 10 दिनों में आपको बहुत बड़ी बड़ी सफलताएं मिलेगी, आपको लाभ होगा। जी हां प्यारे दोस्तों, सभी क्षेत्रों से आपको लाभ की प्राप्ति होगी, क्योंकि प्यारे दोस्तों, अगले 10 दिनों तक भगवान शनिदेव महाराज आपके राशि वालों के ऊपर सबसे अधिक मेहरबान रहेंगे। इसीलिए प्यारे दोस्तों, आप लोगों को भगवान शनिदेव महाराज की कृपा से इन 10 दिनों में बड़ी बड़ी कामयाबी मिलने का योग बन रहा है और मिलकर रहेगा। अब आपको कामयाब होने कोई नहीं रोक सकता, हर हाल में आपको कामयाबी मिलेगी, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आज जो जानकारी हम आप सभी को बताने जा रहा हूं 101 पर आपका कुंडली के आधार पर आधारित है, जिसमें हम आप सभी को बताने वाले हैं अगले 10 दिनों तक आपको कौन-कौन सी सावधानी बरतनी होगी और कौन-कौन सा कार्य करना आपके लिए उचित रहेगा। और इसी के साथ हम लोग बात करेंगे अगले 10 दिनों के भीतर आपको कौन-कौन सी खुशखबरी मिलने वाला है, इन सभी के बारे में पूर्ण सटीक भविष्यवाणी करेंगे। इसलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना, वीडियो को बीच-बीच में काट कर देखोगे तो आप इस वीडियो का लाभ नहीं उठा पाएंगे। इसलिए पूरा वीडियो देखना, केवल नसीब वाला ही इस वीडियो को देखेगा, बदनसीब होगा जो इस वीडियो को नहीं देखेगा। क्योंकि प्यारे दोस्तों, इन 10 दिनों के अंदर आपके जीवन में जो खुशखबरी दस्तक देने वाली है वह कलयुग का सबसे बड़ी खुशखबरी है। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनिदेव महाराज का, अगर आप सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करके नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव महाराज अवश्य लिखें। शनिदेव महाराज का आशीर्वाद आपको तुरंत प्राप्त होगा। चलिए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं इस समय आपका कुंडली में जो ग्रहों का बदलाव हो रहा है उसका सीधा असर आपका दैनिक जीवन पर पड़ने वाला है, जिससे आपके दुखों का अंत हो जाएगा और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां देखने को मिलेगा। अब आपको किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होगा। अब आपको शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से लाभ की प्राप्ति होगा। अब आपको धन से जुड़ी समस्या नहीं रहेगा। प्यारे दोस्तों, अब आपका इंतजार की घड़ी खत्म हो चुका है। अब आपका किस्मत बदलने वाला है। जी हां प्यारे दोस्तों, अचानक से अब आपका जिंदगी में चार चांद लग जाएगा। और इसी के साथ एक बात आपको बता दें कि आज का वीडियो देखने के बाद आपकी आंखों से आंसू ना निकल जाएं तो कहना। जी हां प्यारे दोस्तों, वह कहते हैं ना कि कभी-कभी सच्चाई कल्पना से भी ज्यादा अजीब होती है और आपके साथ में ऐसा हो चुका है। यूं कहे तो आपके साथ तरह-तरह की घटनाएं हो चुकी हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आप कुछ ऐसी गलतियां कर बैठे हैं जिनका सजा आपको अब तक भुगतना पड़ रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, जाने अनजाने में आपसे कुछ ऐसी पाप हो गई है जिनका सजा आपको भुगतना पड़ रहा है और आपको पता भी नहीं चल रहा है। जी हां प्यारे दोस्तों, इसमें डराने वाली बात यह है कि अभी तक आपको एहसास भी नहीं है कि आप किन गलतियों को लगातार करते आ रहे हैं। हो सकता है आज भी आप उन गलतियों को करने जा रहे हैं जिसके वजह से हर एक शुभ घड़ी, हर एक शुभ मौका आपके पास आकर वापस लौट जाता है और आपको उसका लाभ की प्राप्ति नहीं होता है। और आप मन ही मन सोचते रहते हैं कि मैं मैंने कौन सी गलती कर दी जिसका सजा मुझे अभी तक मिल रहा है, क्यों मेरा किस्मत नहीं बदल रहा है, क्यों मुझे पूरे जीवन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, मुझे क्यों सफलता नहीं मिल रहा है, क्यों मेरे घर में लक्ष्मी नहीं टिकता है। तो प्यारे दोस्तों, अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार वह कौन सी पांच चीजें हैं जिन्हें किसी को देने से साफ-साफ मना किया गया है। जी हां प्यारे दोस्तों, जहां किसी को मदद करना एक अच्छा कर्म माना गया है, वहीं कुछ चीजों को देने से मान अब क्या गया है। अगर आप इन चीजों को किसी दूसरे व्यक्ति को उधार देते हैं तो आपका जीवन पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है, पूरी तरह से आपका जीवन बिखर जाता है। तो प्यारे दोस्तों, वह कौन सी चीजें हैं जो आपको किसी को नहीं देना चाहिए, आगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हम आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आप भगवान भोलेनाथ का सच्चे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, जय बाबा भोलेनाथ जरूर लिखें। आइए प्यारे दोस्तों, बात करते हैं वह कौन सी चीजें हैं जो आपको भूलकर भी किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। नंबर एक, रसोई घर का हल्दी।
जी हां प्यारे दोस्तों, रसोई घर का हल्दी किसी को भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि प्यारे दोस्तों इसमें देवी मां लक्ष्मी का वास होता है और ऐसे में अगर आप किसी को अपने रसोई घर का हल्दी दे देते हैं तो आप उस हल्दी के रूप में अपने घर के लक्ष्मी को दे देते, जिससे आपके घर में पैसों की तंगी होने लगता है, आपके घर में लक्ष्मी नहीं टिकता है। इसीलिए प्यारे दोस्तों, भूल कर भी किसी को अपने रसोई घर का हल्दी ना दें। नंबर दो, रसोई घर का नमक। नंबर तीन, सिंदूर। नंबर चार, झाड़ू। नंबर पांच, घड़ी। जी हां प्यारे दोस्तों, इनमें से कोई भी चीज आपको किसी को नहीं देना चाहिए। अगर इन सब में से कोई भी चीज आप दूसरों को देते तो आपके घर में दरिद्रता का वास होता है और आपके घर का सुख समृद्धि नष्ट हो जाता है।